Hello, how are you? Hope you will be fine. मैं हूँ रंजना वाघमारे, स्वागत करती हूँ हम सबके यूट्यूब चैनल RAJARSHEE CLASSES में। ओके, तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ science 2 10th standard chapter 8 cell biology and biotechnology. इसका फर्स्ट वीडियो जो है हमने डाल दिया है चैनल में, तो इसका जो है ये सेकंड पार्ट है। ओके, सो अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। So we start the lesson, start this lesson. तो इस लेसन में जो है पहले पार्ट में हमने क्या क्या देखा था, हम्म, कि सेल क्या है, टिश्यू क्या है, हम्म, और जो है साइटोलॉजी मतलब CELL BIOLOGY क्या होता है, देन स्टेम सेल जो है वो क्या है, सबसे इम्पोर्टेंट स्टेम सेल क्या है और स्टेम सेल के कितने प्रकार होते हैं, ठीक है। तो और ये जो स्टेम सेल कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं हमारे बॉडी में, तो इसके बारे में हमने जानकारी ली थी। और उसके बाद में जो है हमने क्या देखा था कि स्टेम सेल के टाइप्स देखे थे। तो first type is embryonic stem cell, वो भी हमने देखा था, और सेकंड टाइप जो था उसका एडल्ट स्टेम सेल। और ये जो स्टेम सेल है वो एडल्ट स्टेम सेल जो है कहाँ पर मिलते हैं, ओल्डर पर्सन में, एडल्ट पर्सन में, और एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल्स जो है वो कैसे काम करता है। So that is we have to learn in the first video. Next the next what we learn, uses of a stem cell. Stem cells का जो है कहाँ कहाँ पर यूज होता है, इसके बारे में भी जो है हमने लास्ट वीडियो में देखा था। तो अब हम स्टार्ट कर रहे हैं यहाँ ऑब्जर्व से, ठीक है। So discuss about stem cell and organ transplantation in the class with the help of a figure given below. यहाँ पे एक फिगर दिया हुआ है, उस फिगर से जो है हमको क्या करना है, डिस्कस करना है कि ऑर्गन प्लांट ट्रांसप्लांटेशन कैसे होता है, ठीक है। यहाँ पर दिया है न्यूरॉन्स, स्टेम सेल, ब्रेन दिया हुआ है, बोन दिया हुआ है, देन इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन, लीवर, हार्ट है, हम्म, तो ये सब में जो है स्टेम सेल कैसे वर्क करता है, मतलब ट्रांसप्लांटेशन कैसे होता है उसका, इसके बारे में जो है हमको डिस्कस करना है। So first we learn the organ transplantation. Various organs in the human body hmm, either become less efficient or completely functionless hmm, due to various reasons like uh, aging, accident or infections, disorder, etc. Hmm, तो हमारे बॉडी के, ह्यूमन बॉडी के जो भी ऑर्गन्स हैं, आइदर बिकम लेस इफिशियंट, वो जो ऑर्गन्स है कभी-कभी लेस इफिशियंट होता है, मतलब अच्छे से काम नहीं कर पाता है, या कम्प्लीटली फंक्शनलेस होता है, या फिर वो फंक बिल्कुल काम न करने वाला जो है ऑर्गन होता है, ओके, काम ही नहीं करता है वो organ. So due to various reason, उसके लिए बहुत सारे रीजन्स होते हैं, लाइक एजिंग है, एज की वजह से जो है वो काम नहीं करता है, या फिर कहीं एक्सीडेंट हो गया तो वो निकामी हो जाता है, या कभी इन्फेक्शन हो गया हमारे शरीर पे तो उससे भी जो है एक आधा ऑर्गन काम नहीं काम नहीं करता है। सो डिसऑर्डर्स या फिर हमारा जो है डिसऑर्डर होने की वजह से भी जो है वो ऑर्गन काम नहीं करता है एट्सेट्रा ये रीज़न हो सकते हैं। So life of such persons become difficult और ऐसे पर्सन की लाइफ जो है जो उसके बॉडी के कुछ ऑर्गन फ़ंक्शन ही नहीं कर रहे हैं तो उसकी जो लाइफ है उस पर्सन की वेरी डिफ़िकल्ट हो जाती है। और इवन फैटेलिटी में ऑकर्स अंडर सच कंडीशन और उस कंडीशन में जो है वो बहुत अपने आप को निष्क्रिय जो है समझने लगता है। So however if a person gets the necessary organ under such condition अगर ऐसे कंडीशन में अगर कोई पर्सन है तो its life can be save उसकी लाइफ को जो है हम सेव कर सकते हैं। कैसे? ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन से okay availability of a donor is an important requirement in organ transplantation और ऐसे वक्त में जो है डोनर बहुत ज़रूरी होता है। मतलब जिसके शरीर से वो ऑर्गन हमको निकाल के उस व्यक्ति के शरीर में दे, लगा सकते हैं। तो ऐसे वक्त में जो डोनर है वो बहुत इम्पोर्टेंट होता है हाँ रिक्वायरमेंट इन ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन में। Each person has a pair of a kidney अब जो है हर एक पर्सन में दो किडनियाँ होती है। As the process of excretion can occur with the help of single kidney तो एक्सक्रीशन का जो काम होता है मतलब वेस्ट जो है हमारे शरीर से निकालने का जो काम होता है तो वो हमारी एक किडनी भी परफॉर्म कर सकती है। Excretion can occur with the help of a single kidney person can donate another one तो जब उसकी एक किडनी ही ये सब काम कर सकती है तो वो जो पर्सन है अपनी दूसरी किडनी जो है किसी दूसरे पर्सन को, जिसको किडनी का अगर कोई डिसीज़ हो गया है किडनी उसकी मतलब काम से गई है तो ऐसे वक्त में वो मरने की हालत में आ जाएगा तो उसको जो है किडनी ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। Person can donate another one तो दूसरी जो किडनी है वो डोनेट कर सकता है। Similarly skin from certain parts of the body can also be donated अगर आ, किसी की स्किन जो है मतलब कभी कभी जलने की केसेस हमने बहुत सारी देखी है तो ऐसे वक्त में जो है वो जो शरीर है उसका हाँ, जहाँ पे जल चुका है तो वो बहुत गंदा दिखने लगता है। तो ऐसे वक्त में जो है किसी दूसरे व्यक्ति के स्किन को जो है हम जो है ट्रांसप्लांट कर सकते हैं उसके शरीर में और उसका जो ऊपर का स्किन है वो रिकवर कर सकते हैं अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। तो स्किन भी डोनेट करने के लिए जो है पर्सन को सामने आना पड़ता है। So various factors like blood group है, डिसीज़ है, डिसऑर्डर है, एज है, etcetera of the donor and recipients needs to be paid attention during transplantation. और ड्यूरिंग ट्रांसप्लांटेशन में ये जो फैक्टर्स है, हम्म, जैसे ब्लड ग्रुप है, आ, मतलब दोनों का, डोनर का और रेसिपिएंट्स का, हाँ, जिसको देना है और जिसको देना है, उन दोनों का जो है ब्लड ग्रुप देखा जाता है, उसको कोई डिसीज़ तो नहीं है वो देखा जाता है, कुछ डिसऑर्डर तो नहीं है उसके शरीर में वो देखा जाता है, उसकी एज देखी जाती है। ये सब फैक्टर्स जो है पहले स्टडी कर लिए जाते हैं दोनों के और फिर बाद में जो है ट्रांसप्लांटेशन किया जाता है। So however other organ can not be donated during life time. अब ये जो है other organ can not be donated during life time. Organ like liver, heart, eyes है can be donated after death only. और ये जो ऑर्गन है, लीवर है, हार्ट है या आईज है, वो हम हमारे जिंदा रहते वक्त नहीं दे सकते हैं। आफ्टर डेथ ये जो है लीवर, हार्ट, आईज जो है हम डोनेट कर सकते हैं। So this has led to be emergency of a concept like posthumous after death donation of body of a body and organ. तो ये जो है इमरजेंसी कॉन्सेप्ट है, हाँ, मतलब ये मरने के बिल्कुल तुरंत जो है हमको इस पे आ, काम करना पड़ता है। तो आफ्टर डेथ जो है एक तो बॉडी डोनेट करनी पड़ती है या फिर ऑर्गन डोनेट करना पड़ता है। तो इसके पहले ही जो है एक प्रोसेस होता है, हमको पहले से ही वो फॉर्मेट भरना पड़ता है कि हमको आँखें देनी है या फिर हमारे शरीर को, पूरे शरीर को जो है डोनेट करना है, तो वो हम पहले से ही जो फॉर्मेट भर के रखना पड़ता है हमको, ठीक है। तो this is, यहाँ पे क्या दिया है, एक पिक्चर दिया है, stem cell can replicate themselves, हाँ, ये रिप्लिकेट करता है और फिर ये जो है ऑर्गन्स में can be transplant into other type of cell, और दूसरे अदर टाइप ऑफ सेल्स में जो है उसको ट्रांसप्लांट किया जाता है, ठीक है। That the picture are given here. Next is organ and body donation. अब ऑर्गन और बॉडी डोनेशन किस तरह से किया जाता है? Human bodies are disposed of after death as per traditional customs. जो रीति रिवाज के अनुसार जो है जब आदमी मर जाता है तो उसकी बॉडी जो है डिस्पोज की जाती है, कोई जलाता है या फिर कोई उसको गाड़ देता है। So however due to progress in science, अब जो साइंस में जो बहुत सारी प्रोग्रेस हुई है, it has been realized that many organs remain function for certain period even after death. तो बहुत सारे ऑर्गन जो है हमारे शरीर के मरने के बाद भी कुछ देर घंटों तक जो है वो अच्छे कंडीशन में होते हैं। तो जैसे ही हमारे साइंस में जो प्रोग्रेस हो रहा है उस हिसाब से जो है ये जो ऑर्गन्स है जो हमारे मरने के बाद भी जो है कुछ वक्त तक काम करते रहते हैं तो उसको हम डोनेट कर सकते हैं। So what here uh, given for certain period even after death occur under specific condition. Concepts like organ donation and body donation have emerged recently after realization that such organ can be used to save the life of other mm, needful person. Hmm, तो यहाँ पे क्या uh, कहा गया है कि कॉन्सेप्ट जो है ये ऑर्गन डोनेशन का that concepts of organ donation and body donation organ भी डोनेशन जैसे आईज हो गया लीवर हो गया या फिर किडनी हो गया या फिर बॉडी डोनेशन या पूरी की पूरी बॉडी जो है डोनेट की जाती है हैव इमर्ज रिसेंटली ये जो है कुछ ही सालों पहले का आइडिया जो है after realization that such organ can be used और वो जो ऑर्गन है हम यूज़ कर सकते हैं for to save other needful person को देकर, ठीक है? तो लाई A liberal view behind the concept of organ and body donation is that after death our body should be useful to other needful person. हम्म, इसके पीछे का आइडिया क्या है कि ये जो कॉन्सेप्ट है हम्म, वो किस लिए यूज़ की जा रही है? हम्म, क्योंकि अगर कोई नीडफुल पर्सन है मतलब जिंदा जो इंसान है जिसको उसकी बहुत ज़रूरी है मतलब एक हाथ को किडनी की ज़रूरी है या किसी को आँख नहीं है उसको आइज़ की ज़रूर ज़रूरत है तो ये, ये जो पर्सन नीडफुल पर्सन है उसकी जो लाइफ है कंफर्टेबल करने के लिए करने के लिए जो है ये जो है लिबरल व्यू हमारे सामने आया आया था ठीक है? So awareness about this concept is increasing in our country तो इसका जो अवेयरनेस है हम्म, मतलब इसके बारे में अब बहुत सारे लोगों को पता चल चुका है हाँ, ये कॉन्सेप्ट के बारे में। तो इस इस जो कॉन्सेप्ट को है बहुत लोगों ने अपनाया भी है हमारे कंट्री में। And people are voluntarily donating their bodies और बहुत सारे पीपल जो है सामने आ रहे हैं अपनी बॉडी को डोनेट करने के लिए। Life of a many people can be saved by organ and body donation और बहुत सारे लोगों की जो लाइफ है वो सेव हो रही है इस ऑर्गन एंड बॉडी डोनेशन की वजह से। ठीक है? Blinds can regain the vision जो ब्लाइंड पर्सन है उसको आँखें मिल रही है, वो फिर से देखना शुरू हुआ उसका। Life of a many people can be rendered comfortable by donation of organ like liver kidney है हार्ट है या हार्ट वॉल्व्स है स्किन है etcetera तो बहुत सारे पीपल की लाइफ जो है कैन बी रेंडर्ड कंफर्टेबल होने लगी है। हम्म, किसकी वजह से? ऑर्गन डोनेशन की वजह से। हाँ, कौन से ऑर्गन है? जैसे कि लीवर है, किडनी है, हार्ट है, हार्ट भी डोनेट किया जाता है, किडनी डोनेट होती है, हार्ट वॉल्व्स, मतलब हार्ट का एक वॉल्व अगर ख़राब हो गया है तो वॉल्व भी जो है ट्रांसप्लांट किया जाता जा सकता है। स्किन जो है, स्किन अगर किसी की जल चुकी है स्किन या उसकी स्किन में कुछ इरिटेशन होके ख़राब हो चुकी है तो वहाँ पर स्किन भी जो है ट्रांसप्लांट किया जाता है। तो इस तरह से जो है एक दूसरे पर्सन की जो नीडी पर्सन है उसकी लाइफ को जो है कंफर्टेबल बनाया जाता है ये सब ऑर्गन डोनेट करके। Similarly body can be made available for research in medical studies. और जो बॉडी डोनेट करते हैं तो वो बॉडी की बॉडी जो है मेडिकल कॉलेज में डोनेट की जाती है, जिससे कि वहाँ पे पढ़ने वाले जो स्टूडेंट होते हैं, मेडिकल स्टूडेंट्स होते हैं, उनको रिसर्च करने के लिए या फिर उसकी स्टडी करने के लिए जो है काम में आती है वो body. So many government and social organisation are working towards increasing the awareness about body donation. और बहुत हमारी जो गवर्नमेंट है, और हमारा सोशल ऑर्गेनाइजेशन जो सोशल ऑर्गेनाइजेशन जो चलाते हैं लोग, तो वो जो है इस काम में लगे हुए हैं कि लोगों को इसके बारे में जो है अवेयर कर रहे हैं। Peoples are increasing to awareing awareness about body donation. Body donation के बारे में जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को समझा समझा रहे हैं। ठीक है। Internet is my friend. Internet में आपको ये इंफॉर्मेशन दे, देखना है। विजिट द वेबसाइट, ये वेबसाइट दी हुई है और इसमें collect more information about brain dead, brain कैसा डेड होता है उसके बारे में आपको इंफॉर्मेशन निकालनी है। Organ donation and body donation, body कैसे डोनेट होती है, ऑर्गन कैसे डोनेट किया जाता है, ब्रेन डेड क्या है, that all information you have to give from that website, okay, given here. Next, always remember, hmm, organ donation and transplantation is under the control of Transplantation Human Organ Act 1994। ये जो है एक एक्ट है, हम्म, ये जो एक्ट है उसमें जो है ऑर्गन डोनेशन और ट्रांसप्लांटेशन इस एक्ट के कंट्रोल में जो है किया जाता है। That is what is that act? Transplantation Human Organ Act 1994 and subsequent um, amendment of 2009, 2011 और 2014, so that overall process would be transparent and any person would not be cheated. Hmm? तो ये जो है इसमें बहुत सारे अमेंडमेंट भी हुए थे, चेंजेस भी हुए थे, जैसे दो हज़ार नाइन, टू थाउजेंड नाइन में, 2011 में और 2014 में जो हुआ, जिससे कि ये क्यों हुआ अमेंडमेंट इसमें, क्योंकि कोई भी पर्सन जो है इस ऑर्गन डोनेशन में चीटिंग नहीं करेगा। हुँ? मतलब पहले कह दिया और फिर बाद में चीटिंग करना जो है वैसे नहीं होनी चाहिए, इसलिए जो है एक्ट बनाया गया। ठीक है, you understood that. Next, here you see a picture is given, one man is, man का पिक्चर दिया हुआ है, उसके ऑर्गन्स दिए हुए हैं, आई आईज दी है, हार्ट दिया है, पैनक्रियाज दिया है, किडनी, स्किन है, बोन्स दिए हैं, लीवर, लंग्स, ये जो हमारे बॉडी पार्ट्स है इंटरनल वो दिए हुए हैं। ठीक है, next, recall a little, recall a little, what is biotechnology. तो BIOTECHNOLOGY क्या है अभी, हम्म, सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, और ये जो है हमारे लेसन का नाम भी है CELL BIOLOGY AND BIOTECHNOLOGY। अभी तक हमने जो है CELL BIOLOGY देखा, अब हम देखने वाले हैं BIOTECHNOLOGY। सो BIOTECHNOLOGY क्या है? Use of the living cell and bacteria in industrial process, industrial and scientific process, that is called a biotechnology. मतलब लिविंग सेल और बैक्टीरिया जो है, हम्म, इसको कहाँ पर यूज़ हो रहा है? इसका यूज़ इंडस्ट्रीज में भी हो, इंडस्ट्रीज में हो रहा है, और वो भी जो है साइंटिफिक प्रोसेस से हो रहा है। That is called a biotechnology. Okay, in which various fields the biotechnology has been useful. ऐसे कौन से फील्ड है जहाँ पर BIOTECHNOLOGY जो है यूजफुल होती। So biotechnology can be used in a field of agriculture. ये कहाँ पर यूज होती है? एग्रीकल्चर में यूज होती है, हार्टिकल्चर्स में यूज होता है इसका, मेडिकल फील्ड में जो है BIOTECHNOLOGY का यूज हो रहा है। Diagnosis of a disease, disease diagnosis करने के लिए भी जो है BIOTECHNOLOGY का यूज हो रहा है। So biotechnology is use in the production of a cash crop. Cash crop में भी जो है मतलब अच्छा क्रॉप आने के लिए भी BIOTECHNOLOGY का यूज हो रहा है। Improvement in a variety of a cash crop, और जो भी क्रॉप है उसको इम्प्रूव करना है वेराइटीज़ को, उसके वेराइटीज़ को, तो उसके लिए भी जो है BIOTECHNOLOGY यूज़ हो रहा है। Increase in ability of a plants, plants के एबिलिटी इंक्रीज करने के लिए भी जो है हम्म, इसका यूज़ हो रहा है। नेक्स्ट वैक्सीन प्रोडक्शन के लिए भी जो है BIOTECHNOLOGY का यूज़ हो रहा है। सो ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन में भी BIOTECHNOLOGY यूज़ हो रहा है, कैंसर रिसर्च में हो रहा है, आर्टिफिशियल स्किन जो है प्रोडक्शन ऑफ आर्टिफिशियल स्किन के लिए भी जो BIOTECHNOLOGY का यूज़ हो रहा है। सो बहुत सारे ऐसे फैक्ट्स, फैक्टर्स है जिसमें कि BIOTECHNOLOGY को यूज़ किया जा रहा है। What's the impact of a biotechnology on agriculture and other related field. अब ये जो इसका इम्पैक्ट है BIOTECHNOLOGY का इन एग्रीकल्चर में और जो है अदर रिलेटेड फील्ड में कैसा है, तो इसके जो नेचुरल कैरेक्टर्स है of species may not have all useful feature, ये जो है पूरे जो है यूजफुल नहीं होते हैं। Okay, natural characters. Then some of the characters may be deter, deleterious, कुछ जो है, uh, जो कैरेक्टर्स है वो डिटेरियस है, हम्म, तो अवॉइड सच वेराइटी Genetically modified organisms are created. इसीलिए जो है, हम्म, ये, अ, अवॉइड करने के लिए वेराइटीज़ को, हम्म, जेनेटिकल मॉडिफाइड ऑर्गेनाइजेशन जो है क्रिएट किया गया है, ठीक है। हम्म, तो, अ, इसका जो है एग्रीकल्चर फील्ड में जो है बहुत सारा सो, अ, फ-, अ, तो ये जो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स है, हम्म, जो क्रिएट किए हमने, अ, for, for this purpose the DNA is change in the crop. Crop का जो है डीएनए चेंज किया जाता है और फिर जो है मॉडिफाइड क्रॉप देन प्रोसेस्ड, हम्म, ये जो मॉडिफाइड क्रॉप फिर निकलता है वो उसको प्रोसेस किया जाता है, हाँ, और रिक्वायर्ड, अ, फीचर्स के लिए, ठीक है। तो इस तरह से जो है, उम, बहुत सारे क्रॉप में जो है, हाँ, डेवलपमेंट, अ, करके उसको जो है एक, अ, नई वेराइटी बनाकर यूज़ किया जाता है इन एग्रीकल्चर फील्ड, और अदर फील्ड में भी जो है इसका बहुत सारा यूज़ है, ठीक है। Next we see the biotechnology. So we have studied in the earlier class that biotechnology is bringing about artificial genetic changes and hybridization in organism for human welfare. तो, अ, इसके पहले के लेसन में भी हमने देखा है, हम्म, कि, अ, BIOTECHNOLOGY क्या है, हम्म, अ, अ, आर्टिफिशियल जेनेटिक चेंज, अ, जो है, अ, कोई भी प्रोडक्ट में किया जाता है आर्टिफिशियली, मतलब, अ, उसको आर्टिफिशियली उसका जेनेटिक चेंज करके, हम्म, और हाइब्रिडाइजेशन इन ऑर्गेनाइजेशन, अ, ऑर्गेनिज्म और ऑर्गे-, ऑर्गेनिज्म में, अ, जो है हाइब्रिडाइजेशन करके, अ, अ, फॉर ह्यूमन वेलफेयर, मतलब लोगों के भलाई के लिए जो है इसको किया जाता है, उसमें जेनेटिक चेंज और हाइब्रिडाइजेशन। हम्म, सो हाइब्रिडाइजेशन क्या है अब, हाँ, इसको हम देखेंगे। The process of hybridization is what? Uh, some two, uh, species hmm, are, uh, uh, combined, uh, uh, organs are combined, hmm, and form a new species. Okay, hmm, that is hybridization. Okay, तो, uh, BIOTECHNOLOGY में जो है आर्टिफिशियल जेनेटिक, अ, जो है चेंजेस किए जाते हैं एंड हाइब्रिडाइजेशन किया जाता है ऑर्गेनिजम्स का, हम्म, फॉर ह्यूमन वेलफेयर के लिए। So various branches of a science like cytology है, various branches of a science, science के बहुत सारे, उम, जो है, उम, ब्रांचेस है, like cytology, cytology means the study of cell, biochemistry है, मॉलिकुलर बायोलॉजी है and genetical engineering are include in a biotechnology. BIOTECHNOLOGY में CELL BIOLOGY की भी स्टडी होती है, बायोकेमिस्ट्री, हम्म, अ, की भी स्टडी होती है, मॉलिकुलर बायोलॉजी, हम्म, की स्टडी होती है और जेनेटिक इंजीनियरिंग, हम्म, ये सभी ब्रांचेस की स्टडी जो है BIOTECHNOLOGY में की जाती है। हम्म, देर ये सब अलग-अलग ब्रांचेस है अभी, हाँ, अ, मतलब, अ, बायोलॉजी साइंस के, हम्म, इसमें अलग-अलग स्टडीज़ की जाती है, ठीक है। So there is a considerable progress mainly in field of agriculture and pharmacy due to biotechnology. और BIOTECHNOLOGY की वजह से ही जो है एग्रीकल्चरल फील्ड में और फार्मेसी की जो फील्ड है इसमें बहुत सारा, बहुत सारा प्रोग्रेस हो चुका है, ठीक है। New experiments are being perform from improving the agricultural yields. ये जो एग्रीकल्चर फील्ड है इसमें जो है एक बहुत नए नए एक्सपेरिमेंट कर कर एग्रीकल्चर की नई जो स्पेसीज, अ, अ, जो है बनाई जाती है, ठीक है। So in pharmacy experiments for production of antibodies, और फार्मेसी में जो है हम्म, इसका कैसे यूज़ होता है, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट कर कर जो है, हम्म, आ, बहुत सारी नई नई एंटीबॉडीज़ जो है तैयार की जाती है। विटामिन्स, हम्म, जो है, जो हम टैबलेट्स वगैरह खाते हैं विटामिन्स के, ये अलग-अलग जो प्रकार के विटामिन्स जो हैं वो, हम्म, आ, प्रोसेस होते हैं। And hormones like insulin have been successful. इसमें, आ, आ, हार्मोन्स लाइक इंसुलिन भी जो है बनाए गए। इंसुलिन मालूम है आपको, और डायबिटिक पेशेंट को जो है वो इंजेक्शन जो दिया जाता है इंसुलिन का, दैट इज, तो, अ, वो भी जो है, हम्म, ये सक्सेसफुली जो है इससे एक्सपेरिमेंट करके बनाया जाता है इन फार्मेसी में, ठीक है। हाँ, तो ये फार्मेसी और एग्रीकल्चर लाइफ में इस, इसका जो है बहुत ज़्यादा, अ, इम्पैक्ट है। So high class varieties of a crop have been developed through the technique of of tissue culture. Tissue culture से जो है, हम्म, अ, नए नए वेराइटीज़ ऑफ अ क्रॉप जो है उसमें बनाए जाते हैं, डेवलप किए जाते हैं। हैं, जैसे राइस के बहुत सारे नए नए वेराइटीज़ आई आ चुकी है अभी बाज़ार में, हम्म, कॉटन की वेराइटीज़ है, बहुत सारी अलग-अलग वेराइटीज़ जो है हर एक, अ, क्रॉप में जो है हमको अब दिख रही है। तो वो कि-, किसका नतीजा है, ये BIOTECHNOLOGY का, ठीक है। BIOTECHNOLOGY includes following main areas. हम्म, अब ये जो है bio-, BIOTECHNOLOGY कहाँ पर, अ, मेनली यूज होता, इंक्लूड किया जाता है। So first is use of a various ability of a microbes like yogurt production from milk and alcohol from molasses. हम्म, तो ये जो है हमने फ-, अ, इसके पहले के लेसन में भी देखा था। तो माइक्रोब्स का, अ, यूज़ कर कर जो है, हम्म, योगर्ट, अ, प्रोडक्शन किया जाता है, मतलब मिल्क में जो, अ, अ, लैक्टोबैसिलस होता है, अ, जिससे कि, अ, उस, अ, वो योगर्ट में कन्वर्ट होता है, हम्म, एंड अल्कोहल फ्रॉम मोलासेस, और, अ, मोलासेस से जो है अल्कोहल तैयार किया जाता है। ये सब जो है BIOTECHNOLOGY की वजह से, अ, होता है, ये नेचुरल होता है। वैसे योगर्ट जो है, अ, उसमें मिल्क में, अ, लैक्टोबैसिलस पहले से मौजूद होने की वजह से जो है वो योगर्ट में कन्वर्ट होता है, ठीक है। Then use of a productivity of the cell. Hmm, uh, तो ये BIOTECHNOLOGY कैसे इंक्लूड होता है इसमें? Use of a productivity of a cell. Cell की जो प्रोडक्टिविटी है वो भी बनाने के लिए जो है BIOTECHNOLOGY का यूज़ होता है। एग्जाम्पल दिया है production of antibiotics and vaccine. जब एंटीबायोटिक्स बनाए जाते हैं या वैक्सीन बनाए जाते हैं तो उसमें जो है ये BIOTECHNOLOGY का यूज़ किया जाता है। It's with the help of specific cell. कुछ स्पेसिफिक जो सेल है वो लेकर जो है एंटीबायोटिक्स तैयार किए जाते हैं और वैक्सीन तैयार किया जाता है। ठीक है, तो मॉलिक्यूल का जो है यूज़ किया जाता है BIOTECHNOLOGY में, जैसे कि डीएनए है, प्रोटीन है, जो हमारे ह्यूमन वेलफेयर के लिए उसका यूज़ होता है। Okay, so development of a plant, animal and products of a desired quality by gene manipulation, production of a human growth hormone with the help of a genetically modified bacteria. तो ये जो है BIOTECHNOLOGY का यूज़ करके प्लांट्स में, एनिमल्स में जो है एंड उसके प्रोडक्ट्स में एक नई क्वालिटी को जो है बनाया जाता है। किससे? जीन मैनिपुलेशन से। मतलब उसके जीन्स का जो है किसी अच्छे दो वेराइटीज़ का जीन्स जो है मैनिपुलेट करके जो है उस प्लांट की या उस एनिमल की जो है एक नई नया जो प्रोडक्ट है जो सामने लाया जाता है। ठीक है, production of a human growth hormones with the help of genetically modified bacteria. और ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन्स जो है तो ये जो है product production of a human growth hormone जो है किया जाता है किससे? With the help of a genetically modified bacteria. जो बैक्टीरियाज होते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड, उसका उसका यूज़ करके जो है हमारे ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन्स को जो है प्रोड्यूस किया जाता है। Use of a genetic and non genetic techniques. जो जेनेटिक टेक्निक्स का भी यूज़ होता है और नॉन जेनेटिक टेक्निक्स का भी यूज़ किया जाता है। Non genetic bio biotechnology involve use of either cell और टिश्यू। और नॉन जेनेटिक BIOTECHNOLOGY में जो है आइदर सेल का यूज़ होता है या फिर टिश्यू का ही यूज़ होता है। एग्जाम्पल टिश्यू कल्चर कहा जाता है, प्रोडक्शन ऑफ हाइब्रिड सीड जो तो BIOTECHNOLOGY जो है include following main area. BIOTECHNOLOGY का यूज़ कौन कहाँ कहाँ पर किया जाता है? Use of a various ability of a microbes like yogurt production from milk and alcohol from molasses. तो बायो BIOTECHNOLOGY से जो है मतलब योगर्ट प्रोडक्शन होता है, जैसे हम घर में करते हैं तो वो बहुत थोड़ा जो है योगर्ट बनता है, लेकिन अगर हमको इंडस्ट्री में इसको बनाना है, ज़्यादा पैमाने पे बनाना है तो अलग अलग माइक्रोब्स का जो है यूज़ करके जो है BIOTECHNOLOGY के थ्रू इसका प्रोडक्शन बढ़ा, बढ़ाने के लिए जो है इसका यूज़ होता है। Alcohol from molasses also. Okay, use of a productivity of a cell. Cell की प्रोडक्टिविटी अगर हमको वो बढ़ानी है, तो और उससे जो है हमको एंटीबायोटिक्स और वैक्सीन्स जो तैयार करने हैं तो ये भी पॉसिबल है विद द स्पेसिफिक सेल। मतलब कुछ स्पेसिफिक सेल को जो है यूज़ करके एंटीबायोटिक्स का प्रोडक्शन और वैक्सीन का प्रोडक्शन जो है हम बढ़ा सकते हैं BIOTECHNOLOGY से। Then use of a biomolecules like DNA and protein in human welfare. और ह्यूमन वेलफेयर के लिए जो है बायोमोलिकुल्स का भी जो है डीएनए में और प्रोटीन में यूज़ कर, कर सकते हैं हम इसका, ठीक है। Then development of a plant, animals and product of a desired quality by gene manipulation. Gene manipulation से जीन्स का यूज़ करके जो है प्लांट्स है, एनिमल्स है, उसका जो नया प्रोडक्ट जो मिलने वाला है उसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए भी जो है हम BIOTECHNOLOGY से उसको कर सकते हैं। Use of genetic and non genetic techniques. हम इसमें टू टाइप्स की टेक्निक यूज़ कर सकते हैं। जेनेटिक टेक्निक्स मतलब जीन का यूज़ होता है, और नॉन जेनेटिक टेक्निक्स, तो जैसे डीएनए वगैरह जो प्रोटीन हो गया वो जेनेटिक टेक्निक्स हो गया, और नॉन जेनेटिक टेक्निक्स का भी यूज़ कर सकते हैं। और नॉन जेनेटिक BIOTECHNOLOGY में involves use of either cell और टिश्यू। नॉन जेनेटिक BIOTECHNOLOGY में सेल का यूज़ होता है या फिर टिश्यू का, ठीक है। एग्जाम्पल है टिश्यू कल्चर है, प्रोडक्शन ऑफ हाइब्रिड सीड, नए नए हाइब्रिड सीड बनाने के लिए या फिर टिश्यू कल्चर के लिए जो है इसका यूज़ होता है। So next is the benefits of a BIOTECHNOLOGY. BIOTECHNOLOGY का बेनिफिट्स क्या है हमारे लिए? So it has become possible to increase the per hectare yield irrespective of the limitation of cropland area. मतलब अभी जो हमारा पॉपुलेशन बढ़ रहा है और हमारे पास में ज़मीन जो है लैंड कम है, तो इस कम ज़मीन पे जो है ज़्यादा प्रोडक्शन लाना है, तो हमको क्या करना पड़ेगा, उतने ही एरिया में जो है ऐसी एक टेक्निक यूज़ करनी है जिससे कि BIOTECHNOLOGY से पॉसिबल है ये, जिससे कि कम जगह पर बहुत सारा प्रोडक्शन हो, ठीक है। तो इस तरह से जो है ये हमारे, हमारे लिए बेनिफिट्स है BIOTECHNOLOGY. Then expenses of on disease control have minimise since development of a resistance varieties. तो जो डिसीज, जो बहुत सारे डिसीज होते हैं हमको, उसको कंट्रोल करने के लिए भी जो है जो BIOTECHNOLOGY का यूज़ करके बहुत सारी रेजिस्टेंस वेराइटीज को जो है बनाया जाता है। Due to development of a fast fruit setting varieties, मतलब yield per annum has been increase. मतलब साल में जो है अगर हम पानी पे ही डिपेंड रहे, मतलब बारिश के पानी पे, तो हमको जो है उस पेड़ से जो है ज़्यादा फ्रूट्स नहीं मिलेंगे, लेकिन अगर BIOTECHNOLOGY से जो है हमने एनुअल में मतलब एक साल में बहुत ज़्यादा फ्रूट्स का अगर हमको डेवलपमेंट करना है, प्रोडक्शन करना है, तो हमको जो है BIOTECHNOLOGY का यूज़ जो है उसमें होता है। So development of a stress resistance variety which can withstand variable temperature, water stress, uh, changing fertility of a soil etcetera has become possible. और BIOTECHNOLOGY से जो है फर्टाइल सॉइल को जो है हम और ज़्यादा ताकत देकर उसको जो है प्रोडक्शन ज़्यादा होने के लिए यूज़ कर सकते हैं। और जो है टेम्परेचर मतलब किसी कुछ जो ये क्रॉप्स होते हैं उसको कम पानी लगता है या फिर ज़्यादा पानी लगता है या फिर उसको मौसम ठंडा लगता है, गर्मी में नहीं होता है, तो ऐसे जो सिचुएशन जो क्रॉप्स होते हैं उस उसकी वैरायटी को चेंज करना, मतलब उसको किसी भी टेम्परेचर में वो उग सके और ज़्यादा प्रोडक्शन दे सके, इसलिए जो है वहाँ का जो एटमॉस्फेयर टेम्परेचर है उसको चेंज करने का काम भी जो है BIOTECHNOLOGY से पॉसिबल है। ठीक है, तो यहाँ पे ये वीडियो हम यहीं पे ख़त्म कर रहे हैं। नेक्स्ट पार्ट जो है इसका हम आगे सेकंड इसमें थर्ड पार्ट में देखेंगे इसके। एक पार्ट हो चुका है, ये दूसरा है और तीसरा हम जल्द ही देंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है और ये समझ में आ रहा है आपको, तो आपको इसे लाइक करना पड़ेगा, शेयर करना पड़ेगा और सब्सक्राइब करना पड़ेगा। जो बेल आइकॉन को दबाकर जो है, दबा, दबाने से जो है आपको बहुत सारे नोटिफिकेशन जो है मिल जाएंगे, और आगे के वीडियोस भी है आपको जल्द ही मिल जाएंगे। Okay, so thank you for watching this video, have a nice day.